Welcome back friends. तो computer क्वेश्चंस आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं जो jkssb ने jkpsi exam जो सीबीटी मोड्स हुए थे उनमें क्वेश्चंस पूछे गए थे। ये मैं किस लिए स्टार्ट कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट कह रहे थे कि जो क्वेश्चंस आप ला रहे हो ये ईजी हैं, तो इस तरह के बहुत सारे कमेंट देखने के बाद अब हम अपनी जेब में से कोई भी क्वेश्चन नहीं डालने वाले हैं। सारे क्वेश्चंस वही डिस्कस किए जाएंगे जो प्रीवियस ईयर्स पूछे गए हैं। jkpsi के क्वेश्चंस आज डिस्कस करने वाले हैं, थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन भी साथ में हम रखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन था Microsoft PowerPoint is a, Microsoft PowerPoint क्या है? वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम, स्प्रेडशीट या प्रेजेंटेशन प्रोग्राम। तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इसी तरह के एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस होते हैं। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है ये एम एस पावर पॉइंट। आपको बता दें यहाँ पर जो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है ये एम एस वर्ड है, स्प्रेडशीट जो है इसको एम एस एक्सेल को कहते हैं, और प्रेजेंटेशन प्रोग्राम जो है हमारा एम एस पावर पॉइंट है। Which key is used to capture the entire screen of the computer. जो आपके सामने स्क्रीन है computer की, अगर इस पूरी स्क्रीन की स्क्रीनशॉट लेना चाह रहे हो यानी, तो सिंपल सी है, सिंपल सा आपको क्या करना है कि जो प्रिंट स्क्रीन की होगी एक, वो आपने प्रेस करनी है तो आपके पास स्क्रीनशॉट आ जाएगा, ठीक है। या फिर आप कंट्रोल प्लस प्रिंट स्क्रीन भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा प्रिंट स्क्रीन। कुछ इंपॉर्टेंस और मैं हर एक वीडियो में दस दस पाँच पाँच शॉर्टकट कीज़ आपके साथ डिस्कस करता हूँ। तो आज भी हमारे पास दो छः जो है हमारी शॉर्टकट कीज़ आज के लिए हमने आपके लिए एक वर्क लाया हुआ है। थोड़ी सी नज़र लगा लेते हैं जल्दी से। आल्ट प्लस टैब जो है की किसके लिए यूज़ होती है? Switch between the open programs और एप्लीकेशन। कुछ बहुत सारी एप्लीकेशंस आपने ओपन किया है, वर्ड भी किया, एक्सेल भी किया, पावर पॉइंट या कोई और प्रोग्राम चला रहे हो, तो एक से दूसरे में आपने स्विच करना है, एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम से। आल्ट प्लस टैब प्रेस करोगे। अगर आपको computer अपना रिबूट या रिस्टार्ट करना है तो इसके लिए control plus alt plus delete button जो है प्रेस करोगे। Okay, control plus alt plus del. Alt F four जो है ये भी यूज़ कर सकते हो आप रीबूट या रिस्टार्ट के लिए, ठीक है, दोनों। या फिर आप आल्ट एफ फोर या फिर आप control alt plus delete plus करोगे। और आपको मैं यहाँ पर बता दूँ, आपके पास एक जो आप वर्ड में किसी में लिख रहे हो, कोई गलत लिख गया लिखा गया तो कंट्रोल प्लस बैक स्पेस करोगे तो आपका लेफ्ट साइड से जो आप का वर्ड होगा वो डिलीट हो जाएगा। अगर आपको राइट साइड में वर्ड डिलीट करना है तो उसके लिए कंट्रोल प्लस डेल प्रेस करोगे, डिलीट। कंट्रोल प्लस डिलीट से राइट साइड का वर्ड डिलीट हो जाएगा। और बैक स्पेस कंट्रोल प्लस करो या सिंपली बैक स्पेस से भी जो है वो डिलीट हो जाएगा लेफ्ट साइड का। अगर आपको परमानेंटली कोई भी प्रोग्राम या फाइल को डिलीट करना है, बिल्कुल परमानेंटली, बिल्कुल मेमोरी कहीं पर भी वो स्टोर नहीं होगा, तो shift plus delete button press करना है, शिफ्ट प्लस डिलीट।
इन ये क्वेश्चन पूछा गया था, in the Mac M S C की MAC address of a computer, MAC is an acronym for which of the following. तो यहाँ पर सिंपली मैक की फुल फॉर्म पूछी गई है कंप्यूटर की फील्ड में। तो यहाँ मैक की फुल फॉर्म क्या रहेगी, जल्दी से बताएं। Media access control, media access control यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म रहेगी मैक की। तो यहाँ पर कुछ और फुल फॉर्म्स हैं जो हमने रिसेंटली डिस्कस की थी, तो मैं आपको कहूँगा कि वीडियो पास करके इसको एक नज़र फिर से लगा लो। जैसे कि कुछ इमेज फॉर्मेट्स हैं, फाइल एक्सटेंशन हैं आपके सामने इसके ऊपर ऊपर, तो joint photography expert group, graphic J F graphic interchange format, जल्दी से आपके ताकि माइंड में रिकॉल रिवाइज हो जाए। Dot M P E G moving picture expert group, dot B M P bitmap image file. इसके बाद जो कोड का स्टैंडर्ड्स है टेक्स्ट कोड का, तो यहाँ पर American standard code for information interchange, BIOS basic input output system, बहुत बार पूछा गया बायोस का। कोबाल जो लैंग्वेज है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, और एम एस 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 में आप देखते हो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इसके बाद एक जैसे A S I A S double I है, इसी तरह E B C D I C भी एक आपका कोड है, कोडेड लैंग्वेज है। Extended binary coded decimal interchange code, H T M H T T P तो पता है, hypertext transfer protocol, I B M international business machine, J P E G अभी हमने बताया joint photograph expert group, graphic user user interface, graphic user interface या graphical user interface, graphical user interface, H D M I high definition multimedia interface, GIGO garbage in garbage out, H D D high disk hard disk drive. तो मैं जल्दी इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि आपको मैंने पहले भी पिछली वीडियो में भी बताया, तो इसकी स्क्रीन शॉट ले लो या वीडियो पास करके एक बार रीड आउट कर लो। ओके, आगे बढ़ते हैं। ईच पेज, ये क्वेश्चन नेक्स्ट पूछा गया था, each page of Microsoft PowerPoint is called, ये बेसिक है बिल्कुल, इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता है जो पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन बनाते हो, जो प्रेजेंटेशंस में क्या होती हैं, फिल्म्स तो नहीं होती, प्लेट्स नहीं होती, स्लाइड्स होती हैं। तो स्लाइड इसका आंसर रहेगा। <clears throat> अगर आप चाहो तो थोड़ा सा एम एस पावर पॉइंट पे भी नज़र लगा सकते हो। अगर हम ब्रीफली देखें तो इसकी file extension dot P P T X है। जूम इसका 10 मिनिमम और 400 मैक्सिमम जूम आप एम एस पावर पॉइंट में कर सकते हो। और इसके अलावा कुछ टर्म्स जैसे ऑटो कंटेंट विजिट जो है ये क्विकेस्ट वे है to create the present PowerPoint presentation को अगर क्विकली आप बनाना चाह रहे हो तो ऑटो कंटेंट विजिट का यूज़ कर सकते हो। टेम्पलेट क्या होता है, प्रेजेंटेशन डिज़ाइंस होते हैं और file which contains readymade styles को टेम्पलेट कहते हैं एम एस पावर पॉइंट में। स्लाइड ट्रांजिशन कहते हैं जो पावर पॉइंट आप चलाते हो ना, जब प्रेजेंटेशन चलाते हो ना, एक स्लाइड है आपकी, ये जाएगी जैसे मैं अभी बताता हूँ, ये जैसे मेरी स्लाइड है ये सिंपली आगे आगे आ रही है, ठीक है। लेकिन इसमें आप टेक, इसमें आप क्या कर सकते हो, स्पेशल इफेक्ट भी डाल सकते हो, ऊपर से ऊपर से आए या घूमते हुए आए, तो इस तरह से उसको स्लाइड ट्रांजिशन कहते हैं।
वो इसके बाद एनिमेशन और रिहर्सल भी आप देख सकते हो। एनिमेशन स्पेशल इफेक्ट जो यूज़ होते हैं स्लाइड शो के प्रेजेंटेशन के द्वारा, स्लाइड शो स्लाइड्स को मूव करते हुए उसको एनिमेशंस। और रिहर्सल होता है custom timing for slide in presentation. Custom timing यानी कितनी देर बाद एक स्लाइड दूसरी स्लाइड, एक के बाद दूसरी स्लाइड आएगी, इसको कहते हैं रिहर्सल। पावर पॉइंट कुछ व्यूज़ होते हैं, normal view, slide sorter view, slide show view वगैरह वगैरह। और स्लाइड सॉर्टर व्यू बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, जब सारी की सारी स्लाइड जो है एक ही जगह पे विजिबल हो जाए आपको इस तरह से, इसको स्लाइड सॉर्टर व्यू कहते हैं। तो ये आपने याद रखना है। ओके, सॉरी, तो यहाँ पर कुछ इमेज फाइल एक्सटेंशन है जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले। और इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेज ओरिएंटेशन जो होता है ना एम एस पावर पॉइंट के अंदर लैंडस्केप होता है। अदरवाइज़ आप हमेशा वर्ड में यूज़ करते हो अक्सर लोग, तो वर्ड में जो है पोर्ट्रेट होता है, पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट होता है, यानी इस तरह का पेज ओरिएंटेशन होता है। जब ओपन करते हो पेज इस तरह के पोर्ट्रेट होता है, लेकिन जब पावर पॉइंट में आप पेज खोलते हो तो इस तरह का लैंडस्केप पेज ओपन होता है default, by default. Okay, next question है microphone is an example of which among the following. तो ये बताने की खास ज़रूरत नहीं है, इनपुट आउटपुट बहुत बार बता चुका हूँ और आपको पता भी होना चाहिए इनपुट डिवाइस है या आउटपुट है माइक्रोफोन, तो microphone is a input device. In order to check spelling of a text in MS PowerPoint we press spell check, spell check पूछा है, स्पेल चेक, चाहे spell check PowerPoint access Word किसी में भी हो तो इसकी एक ही रहेगी शॉर्टकट की एफ सेवन। ये मैं अपनी तरफ से कोई क्वेश्चन नहीं ला रहा हूँ, क्वेश्चन जो अभी एस आई में पूछे गए हैं। Shortcut for opening help in M S PowerPoint, help के लिए एम एस पावर पॉइंट हो कोई भी आपकी एप्लीकेशन हो एम एस ऑफिस की, उसमें आपका एक ही रहेगा एफ वन। तो अब वीडियो पास करके एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लो एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक। अगर आपको आता है तो जल्दी से स्किप करें, नहीं आता वीडियो पास करें और इसको एक बार ज़रूर रीड आउट करें। Which of the following is not hardware, इनमें से हार्डवेयर कौन सा? हार्डवेयर तो जो सिंपली जो दिख रहा है, टच हो सकता है, सिंपली कोई पार्ट है कंप्यूटर का। मॉनिटर सामने, कीबोर्ड ये आपके सामने, सॉरी मेरे सामने है, आपके सामने मतलब नहीं। साउंड कार्ड भी जो है आपका विजिबल होता है, यानी हार्डवेयर है। ब्राउज़र जो है ये एक सॉफ्टवेयर है, तो आंसर इसका ब्राउज़र है, बहुत सिंपल है। तो यहाँ पर what does CAD stands for, C A D stands for computer aided design, तो ये रहेगा सी आंसर।
Okay, which of the following these keys combination is window operating system used to shortcut to save? बहुत सिंपल क्वेश्चन, ये मैंने नहीं पूछा, ये एग्जाम में पूछा हुआ था, मैं अपनी तरफ से नहीं डाल रहा हूँ। सेव के लिए जो है कंट्रोल प्लस एस प्रेस होता है। हालांकि अगर आपको सेव एज करना है, किसी नए नाम से फाइल को सेव करना है तो एफ ट्वेल्व भी प्रेस कर सकते हो, लेकिन यहाँ क्वेश्चन का आंसर रहेगा control plus S. Which of the following type of ink source is used in laser print? तो ये क्वेश्चन का जो आंसर है आप कमेंट करके बताएं यहाँ पर आंसर क्या रहने वाला है, तो इसका आंसर जल्दी बताएं हम। Okay, what does the acronym stand for DPI? DPI dots per inch, very good. A donut chart in Excel is similar to, Excel में चार्ट होते हैं, आप देखते हो एक्सेल एफ इलेवन शॉर्टकट की होती है चार्ट को क्रिएट करने के लिए। तो यहाँ पर एक्सेल में आप चार्ट्स देखते हो तो डोनट चार्ट किस तरह का होता है? डोनट जो डोनट इस तरह का, ये डोनट चार्ट, तो ये पाई चार्ट की तरह होता है, ये पाई चार्ट की तरह। नहीं समझ आई तो ये इमेज देख लो, ये हमारे पास पाई चार्ट है और यहाँ पर ये जो है डोनट चार्ट है, ठीक है, सॉरी। तो ये चार्ट्स देखें एक्सेल के अंदर हमारे पास मेजर जो चार्ट्स होते हैं वो यहाँ पर column chart, line chart, pie chart, donut chart, bar chart, area chart, X Y slate scatter chart भी कहते हैं, bubble chart, stock chart, surface chart, radar chart, combo chart. एक बार इसको रीड ज़रूर कर ले कितने तरह के चार्ट्स होते हैं। ओके, और थोड़ा सा चार्ट्स की ब्रीफ एक्सप्लेनेशन कुछ चार्ट्स की हमने दी हुई है, तो ये चार्ट्स भी आप देख सकते हो। Which of the following markup language is used to add effect on web page? Web pages पे लिखने इफेक्ट देने हैं किसी भी रिलेटेड अगर आपको लैंग्वेज पूछा जाए तो सिंपल सी बात है एच टी एम एल आएगा, ठीक है। लेकिन ऑप्शन में एच टी एम एल नहीं है तो यहाँ पर डायनामिक एच टी एम एल है, तो आंसर रहेगा डायनामिक एच टी एम एल। ये भी एच टी एम एल ही है लैंग्वेज। समझ आए कुछ? H T M L web pages पे कहीं लिखना हो, कुछ भी इफेक्ट डालना हो तो आपको एच टी एम एल या D H T M L use answer रहेगा। Images are basically a collection of spots, each of which is known as. Images जो होती है ना वो स्पॉट्स से बनी होती है, छोटे छोटे स्पॉट्स। इन स्पॉट्स को हम कहते हैं pixel. Okay, pixel. Choose correct alternative to fill in the blanks. एक ब्लैंक है, पहले ए ब्लैंक आपके पास है, ब्लैंक ए, फिर ब्लैंक बी। ए में लिखा है dash is used to me to mean that the copy of the memo, memo means mail, will go to the person mentioned. उसी पर्सन को जाए जिसको मेंशन किया है, तो इसको हम कहते हैं कौन सी कॉपी?
कार्बन कॉपी, ठीक है, सीसी। लेकिन दूसरा है dash goes to a person who may not be directly involve but should know what is going on, तो इसको कहते हैं बीसीसी, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो आंसर रहेगा कार्बन कॉपी और ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो कार्बन कॉपी और ब्लाइंड, ये कार्बन कॉपी और blind carbon copy, answer A रहेगा। Which of the following is full form of WAN? WAN मैंने नहीं बताया ये क्वेश्चन, फिर आपको बेसिक आ गया जी भाई। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैन वाइड एरिया नेटवर्क, तो ये रहेगा आंसर इसका। तो आपको चलो मैं आपको थोड़ा एडिशनली बताता रहता हूँ, क्वेश्चन चाहे मेरे सिंपल हो लेकिन एक्सप्लेनेशन तो आगे पीछे की सारी कोशिश करता हूँ मैं आप तक पहुँचाने की। PAN personal area network, LAN local area network, MAN metropolitan area network, WAN wide area network, VPN virtual private, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, अभी मैं डाला नहीं क्वेश्चन पूछा था। WLAN wireless local area network, SAN storage area network, तो ये भी आप रीड आउट करें ताकि आपको क्वेश्चन आए तो आसानी से आप अटेम्प्ट कर सको। The complete syntax for time function in the Excel, तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन है, इसमें कंफ्यूजन की बात नहीं है। टाइम में क्या होगा, पर डे आवर तो नहीं होगा ना, आवर मिनट सेकंड ये ठीक है, आवर मिनट सेकंड एम एस ये क्या हो गया, आवर मिनट डे, तो ये सिंपल सा इसका आंसर आपका निकल आता है, इतनी टेंशन की बात नहीं। Which of the following option is a web browser to access internet, इनमें से कौन सा ऑप्शन है वेब ब्राउजर को जो एसेस कर सकते हैं इंटरनेट, यानी हम सिंपली वेब ब्राउजर पूछा जा रहा है तो इनमें से वेब ब्राउजर कौन सा होगा, पूछने की बात है, कोई गूगल क्रोम ही होगा। थोड़े से इंपॉर्टेंट वेब ब्राउजर्स को नजर लगाना, Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge, Apple Safari, Opera, Brave Brave, तो ये जो है इंपॉर्टेंट वेब ब्राउजर्स हैं, इनको एक नज़र ज़रूर लगा लें। Which of the following is a standard mail protocol use to receive mails from the remote service to a local email client? तो रिसीविंग सिंपल है, मेल्स को, ईमेल्स को रिसीव करने के लिए जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है, बार बार बता चुका हूँ, POP three, post office protocol three, या सिंपली लिखा हो सकता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। हालांकि आपको मैं बता सकता हूँ यहाँ पर S M T P simple mail transfer protocol भी ईमेल के रिलेटेड है, जो सेंडिंग ऑफ मैसेजेस के लिए यूज़ होता है। पोप थ्री जो है ये रिसीविंग ऑफ मैसेजेस के लिए यूज होता है। आउटलुक एक्सप्रेस भी ईमेल इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ये भी याद रखना इसी के रिलेटेड है। ओके, पिछली वीडियो में एक दो क्वेश्चंस में थोड़ा क्वेश्चंस कंफ्यूजन थी स्टूडेंट्स को, तो मैं क्लियर कर देता हूँ। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा था ईच हाई लेवल लैंग्वेज, यानी ईच था तो इसका मतलब आ रहा था कि लाइन बाय लाइन जो ट्रांसलेट करता है प्रोग्राम, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में लाइन बाय लाइन इसका मतलब आ रहा था, तो इंटरप्रेटर ही इसका ही आंसर रहेगा। और एक और क्वेश्चन था यहाँ पर दो क्वेश्चंस में करेक्शंस थे, मैं आपको बता दूं। Which of the following system provides communication in both direction, ठीक है, यहाँ तक क्वेश्चन होता तो डुप्लिक्स आंसर था, लेकिन but only one direction at a time, तो ये आपका इसकी हाफ डुप्लिक्स की एग्जांपल है वॉकी टॉकी। जैसे वॉकी टॉकी आप देखते हो, इधर से बोला ओके ऑल कहते हैं ओवर एंड आउट, दूसरे साइड से बोला, इस तरह का जो सिस्टम है कम्युनिकेशन का उसको हाफ डुप्लिक्स कहते हैं। तो ये कुछ रिवीजन थी, पिछले क्वेश्चंस में कुछ डाउट थे पिछले सेशन में, तो वो क्लियर किए। और जितने भी एस्पिरेंट ने अभी तक हमारे नोट्स नहीं लिए तो मैं आपको बता सकता हूँ seven zero five one zero one double four double eight पे आप मैसेज करें, व्हाट्सएप मैसेज करें और आप लिखें कि नोट्स चाहिए, आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। नाइन्टी नाइन रुपीज़, हालांकि सारे नोट्स का जितने भी नोट्स हमारे पास अवेलेबल हैं मैथ्स रीजनिंग को छोड़ के बाकी सारे सिर्फ नाइन्टी नाइन में आपको अवेलेबल करवा दिए जाएँ। और रिक्वेस्ट ये है कि आपसे फ़ोन कॉल मत किया करें, तो इससे थोड़ी डिस्टर्बेंस होती है, तो सिर्फ मैसेज आप व्हाट्सएप पे करें, आपको जस्ट आफ्टर पेमेंट आपको उसी वक्त नोट्स जो है प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर आपको मैसेज करने में शर्म आ रही है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वेबसाइट से नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें मॉक अलग से मॉक टेस्ट भी हैं, तो मॉक टेस्ट भी आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। Thank you for watching. Channel पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.